नमस्कार दोस्तों, मैं बाबूराम पटेल आप सबका अपने YouTube channel biology zone में आज एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं स्नैक के बारे में। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्नैक, ठीक है। आज हम फेस कैम वीडियो लेकर इसलिए नहीं आ पा रहे हैं दोस्त, क्योंकि आज लाइट नहीं है, इसलिए हमको इस तरीके से वीडियो लेकर आना पड़ रहा है ताकि आपकी जो क्लास है रेगुलर आपको मिल सके, ठीक है। तो चलिए देख लिया जाए स्नैक के बारे में। देखिए जिसका जो स्नैक का क्लास है तो इसका क्लास है रेप्टाइल्स, ठीक है, क्योंकि रेप्टाइल्स में ही आते हैं, छिपकली है, सर्प हैं, ठीक है, ये सभी। तो इसका जो क्लास हो गया रेप्टाइल्स, और इसका आर्डर है ऑफिडिया, ठीक है। किस आर्डर का है? ऑफिडिया। इसका आर्डर जरूर ध्यान रखिएगा दोस्तों, ठीक है। अब बात करते हैं कि सर्पों के अध्ययन को क्या कहते हैं। Study of snake is called serpentology. सर्पों के अध्ययन को कहा जाता है सर्पेंटोलॉजी, ठीक है। अगर ऑप्शन में आपको सर्पेंटोलॉजी ना दिखे दोस्त, तब इसे आप कहते हैं सर्पों के अध्ययन को ऑफियोलॉजी, ठीक है। अगर ऑप्शन में सर्पेंटोलॉजी नहीं है तो ठीक है। अब अगर हम सर्पों के कुल स्पीसीज की बात करें पूरे विश्व में तो कितनी है, देखिए जरा। The total number of species in world, the total number of species in world, ठीक है, ऑफ snake, snake की कुल स्पीसीज की संख्या विश्व में कितनी है? लगभग है तीन हजार, लगभग तीन हजार सर्पों की स्पीसीज है, और जिसमें से छह सौ जो सर्प हैं वे हैं वेनमस, ठीक है। कैसे हैं? वेनमस हैं, ठीक है। अब अगर हम भारत में बात करें, ठीक है, total number of species in India of snake, ठीक है, सर्पों की भारत में कुल जातियों की संख्या कितनी है, तो हम आपको बता दें है लगभग कितनी, साढ़े तीन सौ के लगभग, ठीक है, अर्थात तीन सौ साठ। और कहीं कहीं आपको मिल जाएगा, बुक में भी मिल जाता है, कहीं आप नेट पे सर्च करेंगे या कहीं अन्य जगह अंसाल में मिल जाएगा दो सौ सत्तर, ठीक है। तो आप इसमें कंफ्यूजन नहीं हो जाएगा क्योंकि तीन सौ साठ ही है। कितनी है? तीन सौ साठ। अगर दो सौ सत्तर मिले तो आप ऐसा ना समझें, कहीं बुक में भी मिल सकता है आपको, ठीक है। अब इसमें से तीन, भारत में जो तीन सौ साठ प्रजातियां हैं, इनमें से जो Poisonous हैं वो कितनी है? Poisonous हैं सिक्सटी नाइन, ठीक है। Sixty nine, sixty nine species जो है वो विषैली हैं, और इन सिक्सटी नाइन में ट्वेंटी नाइन जो है वो समुद्री सर्प हैं और चालीस कैसे हैं? स्थलीय सर्प हैं, ठीक है, स्थल पर रहने वाले चालीस हैं, ठीक है। अब अगर बात करें कि देखिए सर्प पाए कहाँ जाते हैं, तो भाई आप जानते हैं कि found in water and land both, यानी ये जलीय और स्थलीय दोनों होते हैं, ठीक है। कैसे होते हैं? जलीय और स्थलीय दोनों होते हैं। सर्प देखिए पनियाहवा सांप भी आप जानते हैं, ठीक है, और कौन सा जानते हैं भाई, और जो बिल में भी रहता है, ठीक है। और अगली खास बात क्या है कि बॉडी कवर्ड बाय स्केल, इनका जो पूरा का पूरा शरीर है इस तरीके से स्केल के द्वारा ढाका होता है, ठीक है, इस तरीके से स्केल बना होता है इसके पूरे शरीर में, जैसे मछली उछली नहीं देखे हैं उस तरीके से इसमें स्केल से इसका पूरा शरीर ढाका होता है, ठीक है। और देखिए अगली खास बात क्या है कि स्नैक आर लिम्बलेस, ठीक है, इसमें पाद नहीं होते और कुछ में अवशेष होते हैं। दो हैं, कौन है मैं आगे बात करता हूं, ठीक है। इसमें ऐसा समझिए कि ये लिम्बलेस होते हैं, ठीक है। और अगली खास बात क्या है दोस्त कि निक्टिएटिंग मेम्ब्रेन अब्सेंट इन आई, ठीक है, इनकी आंख में जो निक्टिएटिंग मेम्ब्रेन होती है वो अनुपस्थित होती है, जिसे आप कह लीजिए पलक, ठीक है, कि अपना बंद कर लेगा फिर खोल लेगा, ऐसा नहीं, हमेशा जैसे कहते हैं सर्पों की आंख हमेशा खुली क्यों रहती है, ठीक है, क्यों क्यों खुली रहती है, क्योंकि उसमें निक्टिएटिंग मेम्ब्रेन नहीं है, ठीक है। अब ये कैसे होते हैं, कोल्ड ब्लडेड एनिमल हैं। ये कैसे हैं, शीत रक्तीय प्राणी हैं, शीत शीत रक्तीय प्राणी हैं, कोल्ड ब्लडेड एनिमल। देखिए इससे संबंधित cold warm blooded, cold blooded में आप अंतर नहीं समझिएगा। मैंने आपको एक फार्मूला बताया था कि बी एम डब्ल्यू, ठीक है, वार्म ब्लडेड एनिमल केवल दो ही हैं, एक बर्ड्स हैं और दूसरा मैमल्स हैं, ठीक है, बर्ड्स और मैमल्स ये वार्म ब्लडेड हैं, बाकी सब कैसे हैं, कोल्ड ब्लडेड हैं, ठीक है। अब अगली खास बात क्या है उसको देख लिया जाए, ठीक है। इसकी अगली खास बात क्या है, देखिए सबसे बड़ा सर्प, सबसे छोटा सर्प, ठीक है, ये कौन होते हैं, इनको भी थोड़ा सा देख लिया जाए। देखिए अगर हम बात करें सबसे बड़े सर्प के बारे में तो देखिए लॉन्गेस्ट स्नैक्स, सबसे लंबा जो सर्प होता है वो क्या होता है, रेटिकुलेटेड पाइथन। बाप रे बाप, ये तो अजगर है। क्या है अजगर, लगभग 10 मीटर होता है। कितना, 10 मीटर, अर्थात कह दीजिए ये फीट में अगर कहें तो 25 फीट लंबा होता है लगभग, और इसका भार एक कुंटल 20 किलोग्राम अर्थात 120 केजी का होता है, ठीक है। अब ये तो हो गया बड़ा अजगर, ठीक है, 10 मीटर वाला। जो है सबसे छोटा सर्प कौन है, स्मॉलेस्ट स्नैक कौन है, थ्रेड स्नैक, ठीक है। अगर दोस्तों आप कहीं सर्च करेंगे ना तो एक नाम आ जाएगा पर्टिकुलर, तो वो नाम जो आएगा हम आपको बता दें वह किसके अंतर्गत आएगा, वो थ्रेड स्नैक के अंतर्गत ही आएगा, ठीक है। तो थ्रेड स्नैक जो होते हैं वो छोटे होते हैं पूरे विश्व में, इनकी जो आ, कितने लंबे होते हैं, 10 से 12 सेंटीमीटर, ठीक है। और एक विशेष बात होती है सर्प में, सर्प में एक विशेष बात क्या होती है कि मॉल्टिंग क्रिया इसमें देखने को मिलती है, इक्डाइसिस, ठीक है, इक्डाइसिस ये ध्यान रखिएगा, very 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 most important, ठीक है, मॉल्टिंग इक्डाइसिस, ठीक है, इसका मतलब है केचुल छोड़ना। भैया एक सर्प जैसे है, ये दूसरे जैसे साल में जा रहा है तो अपने शरीर से देखते हैं आप कि सर्प निकल गया, उसका पैंट शर्ट उतार के चला गया दूसरा, ठीक है, उसका पैंट ऑटोमेटिक आ जाता है, कोई दर्जी नहीं सिलता है। तो जो निकाल निकाल दिया अपना शर्ट वर्ट, ठीक है, बनियान वनियान, तो उसको हम कहेंगे केचुल, ठीक है। क्या छोड़ता है मेरे दोस्त अपनी भाषा में, ठीक है, शर्ट पैंट, ठीक है, अर्थात केचुल, ऐसा समझिएगा, ठीक है। और अगली खास बात क्या, python and boa have vestigial pelvic girdle and hind limbs. अभी मैंने बताया था कि लिम्बलेस होते हैं, लिम्बलेस होते हैं, लेकिन अब यहां एक बात आ गई कि जो पाइथन है, अजगर है, अब बोआ, ठीक है, बोआ और पाइथन ये दोनों में अवशेषी क्या होते हैं, अवशेषी पेल्विक गर्डिल होता है अवशेषी अंग के रूप में, और हाइंड लिम्ब होते हैं, ठीक है, हाइंड लिम्ब होता है पिछला वाला लिम्स, ठीक है।
और अगली खास बात क्या है कि बाईफिड टंग, इनकी जो जीभ होती है बाई फिड होती है। बाईफिड का मतलब अंत छोर में ऐसे दो ठो शाखान्वित हो जाती है, दो ठो लप लप करता नहीं, इसे निकालता है लप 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 लप, तो ये दो ठो बाईफिड होती है इसकी, इसे कहेंगे बाईफिड टंग, ठीक है। विच इज सेंसिटिव, जो संवेदनशील होती है किसके प्रति, बोथ ऑर्डर्स गंध, ऑर्डर्स मीन्स क्या दोस्त, गंध, ठीक है, जो गंध और वाइब्रेशन के प्रति क्या होती है, संवेदनशील होती है। अगली खास बात क्या है कि snake has no middle ear, एक एक कोनो मध्य कानून नहीं होता है कि कान से सुनेगा, ठीक है, बुलाइए सपवा सुन लो जरा, ठीक है, तो ये सुनने ना नहीं, ये कैसे, ये वाइब्रेशन के द्वारा सुनता है। जब आ, वाइब्रेट होता है तो अपनी स्किन के द्वारा तुरंत इसको पता चल जाता है, ठीक है, और बाइफिड टंग के द्वारा भी, ठीक है, सेंसिटिव है ना आर्डर और वाइब्रेशन, तो इस अपने त्वचा के द्वारा ये समझ जाता है कि कोनो हमको कुछ कहने वाला है, ठीक है, तो ये समझ जाता है। अगली खास बात क्या है कि the biggest serpentarium, the biggest सबसे बड़ा सर्पेंटोरियम, सर्प और जहां रहते हैं ढेर सारे इकट्ठा किए जाते हैं उसे सर्पेंटोरियम कहेंगे। The biggest serpo-, serpentarium in India, Bharat में सबसे बड़ा सर्पेंटोरियम कहाँ है, लोकेटेड इन चेन्नई मद्रास, समझ रहे हैं कहाँ है, चेन्नई में दोस्त, ठीक है, इसे ध्यान रखिएगा। अगली खास बात क्या है कि पॉइजन ग्लैंड्स, भाई सर्प में अगर जहरीला है तो उसमें पॉइजन ग्रंथि होती है, ठीक है, पॉइजन ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, इसको आप ध्यान रखिएगा। Poison glands are modified superior labial, ठीक है, किसका मॉडिफाइड है, सुपीरियर लैबियल अथवा कह दीजिए पैरोटिड ग्लैंड। ये पैरोटिड ग्लैंड ये पूछ भी लिया गया है दोस्त, इसे ध्यान रखिएगा। जो पॉइजन ग्लैंड्स है मॉडिफाइड है किसका, पैरोटिड ग्लैंड्स का, ठीक है। अगली खास बात क्या है उसको जरा ध्यान रखिए, ठीक है। अब इसकी अगली खास बात में देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि द पॉइजन इंजेक्शन फैंग्स, अर्थात आप समझिए कि जब ये पॉइजन इंजेक्ट करता है अपने फैंग्स के द्वारा, ठीक है, फैंग्स ऐसे नुकीला इसकी बड़े होते हैं, ठीक है। आज आप जानते हैं कि फन, ये फन होता है, सर्प है, ये शंकर जी वाला, समझ रहे हैं, ऐसे, ठीक है, इसमें ऐसे कुछ मार्क बना होता है, चिन्ह, समझ रहे हैं। तो अपने ये जब फैंग्स के द्वारा जब इंजेक्ट करता है पॉइजन्स, तो आर मैक्सिलरी टीथ, वो कौन सा दांत होता है जिसको ये पंच करता है, वो होता है मैक्सिलरी टीथ, ठीक है, लोकेटेड ऑन मैक्सिला। और यह मैक्सिलरी टीथ कहाँ होता है, मैक्सिला पर होता है। बार बार यह क्वेश्चन पूछा गया है, इसे आप जरूर से जरूर नोट कर लीजिएगा, ठीक है, मैक्सिलरी टीथ, ठीक है। अब अगली खास बात क्या है देखिए जरा, अब कहीं कहीं सलाइवरी ग्लैंड्स पूछ लिया है, ठीक है, इसका किसका मॉडिफिकेशन, सलाइवरी ग्लैंड्स, ठीक है। अब अगली खास बात क्या है कि प्रोटियोलाइसिन, प्रोटियोलाइसिन ये अगर पूछ लिया जाए प्रोटियोलाइसिन तो कहां उपस्थित होता है, proteolysin is present in the venom of viper, ठीक है, वाइपर के वेनम में प्रोटियोलाइसिन उपस्थित होता है, ठीक है। अब प्रोटियोलाइसिन क्या है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप बता भी सकते हैं, ठीक है। अब थोड़ा आप लोग भी प्रयास करिए, ढूंढिए, सर्च करिए, आप समझ रहे हैं। देखिए अगली खास बात क्या है कि best medicine to treat snake bite, मतलब जब सांप काट ले तो उसका सबसे अच्छी दवा क्या है भाई, इज एन एंटीवेनिन अथवा एंटीवेनम सीरम, समझ रहे हैं, इससे एंटीवेनिन अथवा एंटीवेनम सीरम लगाया जाना चाहिए। झाड़ फूक नहीं, ठीक है, कि भैया झड़वाए फुकवाए लीजिए, तो झड़वाने फुकवाने में ना तो खुद ही फूक जाएंगे, समझ रहे हैं, इसलिए तुरंत एंटीवेनम सीरम इंजेक्शन यूज किया जाना चाहिए, ठीक है, अगर कोई सर्प काट ले तो। अगली खास बात देखिए, एक बात और बता दें, जब कैसे जाने कि कौन विषैला सर्प काट लिया है कि नॉन विषैला काट लिया है। अगर कोई सर्प काटे और इसमें दो ठो गड्ढे बन जाए, इस तरीके से दो गड्ढे बन जाए आपके शरीर में और उसके बाद ऐसे बन जाए, तो आप समझिए विषैला सर्प है। अगर दो गड्ढे ऐसे बन जा रहे हैं, समझ रहे हैं, दो ही दो तो दोनों दांत होते हैं, अगर ऐसे पूरे गड्ढे बन जा रहे हैं, समझ रहे हैं, दो स्पष्ट नहीं दिख रहे हैं, तो ये नॉन विषैला है, समझ रहे हैं, विषहीन सर्प है। अगली खास बात क्या है देखिए जरा, इन इंडिया, भारत में एंटीवेनिन इंजेक्शन आर प्रिपेयर्ड, जहां एंटीवेनम, भारत में एंटीवेनिन इंजेक्शन जो तैयार की जाती है वह कहां तैयार की जाती है, Haffkine Institute Mumbai, Haffkine Institute Mumbai and Central Research Institute Kasauli, ठीक है, कौसुआली, ठीक है, ये सेंट्रल रिसर्च इंस्टीट्यूट कौसुआली, अर्थात ये कहाँ है भाई, शिमला में। इसको ये कहाँ है, शिमला में, जहां पर क्या, अ, एंटीवेनम इंजेक्शन तैयार किया जाता है, ठीक है। चलिए अगली बात देखते हैं। देखिए अगली खास बात क्या है दोस्त, cobra, cobra is, cobra is characterised by hood. जो कोबरा होता है उसमें हुड होता है, फान, जिसे आप क्या कहते हैं, फान, ओम नमः शिवाय वाला, ये शंकर जी वाला, समझ रहे हैं। और शंकर जी को आप कह दीजिए इसको उल्टा सरकन जी, भैया सरकता है ये, समझ रहे हैं ना, शंकर जी नहीं सरकन जी, ऐसा आप समझिए। देखिए अगली खास बात क्या है, सी स्नैक आर Poisonous, जो समुद्री सांप होते हैं Poisonous होते हैं, उसकी दो कॉमन स्पीसीज हैं, ठीक है, टू कॉमन, अ, सी स्नैक, कौन कौन है भाई दो कॉमन सी स्नैक जो Poisonous होते हैं, एक तो है हाइड्रोफिस और दूसरा है इनहाइड्रिना, ठीक है, हाइड्रोफिस इनहाइड्रिना, ये दोनों कैसे हैं, सी स्नैक हैं जो कि Poisonous हैं, ठीक है। अगली खास बात क्या है कि sea snake, sea snakes and vipers are viviparous, ठीक है, अरे बाप रे बाप बच्चा देते हैं, विविपायरस बच्चे देने वाले हैं, कौन, सी स्नैक एंड वाइपर, ठीक है, ये दोनों कैसे हैं, विविपायरस हैं। देखिए स्नैक की अगर हम बात करें अब कैटेगरी में, दो कैटेगरी में इसको डिवाइड कर दिया गया है, दो कैटेगरी में स्नैक को डिवाइड किया गया है, कौन कौन से, एक तो जहरीले सांप, एक नहीं जहरीले, ठीक है, Poisonous snake विषैले और Non Poisonous विषहीन सर्प, समझ रहे हैं, ये विषैले, Poisonous विषैले और Non Poisonous विषहीन। अब जो विषैले सर्प हैं इसमें भैया दो ही प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। कैसे दो प्रकार के होते हैं? एक तो न्यूरोटॉक्सिक होता है, एक हीमोटॉक्सिक होता है, समझ रहे हैं। एक में जो विष होता है न्यूरोटॉक्सिक वेनम होता है, एक में कैसे होता है, हीमोटॉक्सिक वेनम होता है, समझ रहे हैं। अब यहाँ पर जो न्यूरोटॉक्सिक होता है वो किसको इफेक्ट करता है, effect to nervous system. Neurotoxic venom जो होता है वो इफेक्ट करता है नर्वस सिस्टम, मतलब एक सर्प काट लेगा, जहरीले रहेंगे, दो कैटेगरी है जहरीलों की, एक न्यूरोटॉक्सिक है और एक हीमोटॉक्सिक। जब न्यूरोटॉक्सिक होता है वो काट लेगा तो पूरे नर्वस सिस्टम को डैमेज कर देगा, समझ रहे हैं। हीमोटॉक्सिक अगर काट लेगा तो effect to the blood vascular system, वो पूरे रक्त परिसंचरण तंत्र को प्रभावित करता है। जो रक्त परिसंचरण तंत्र को प्रभावित करता है उसका एग्जाम्पल है वाइपर, ठीक है। वाइपर कैसा है, हीमोटॉक्सिक है, ये ध्यान रखिएगा, ये ध्यान रखिएगा दोस्त, ठीक है। वाइपर कैसा है, हीमोटॉक्सिक है, ठीक है। अब अगली खास बात देखिए जरा, जो Non Poisonous हैं, सॉरी न्यूरोटॉक्सिक, न्यूरोटॉक्सिक का एग्जांपल देखिए जरा। न्यूरोटॉक्सिक का एग्जांपल क्या है, कोबरा, करैत, सी स्नैक और कोरल, ठीक है। Cobra, krait, sea snake and coral, ये कैसे हैं, ये न्यूरोटॉक्सिक हैं, ठीक है। अब अगली खास बात क्या है उसको जरा देखिए, venomous snake has venomous apparatus, ठीक है। अच्छा एक बात और आपको बता दें कि Poisonous और वेनमस में क्या अंतर है, Poisonous एंड वेनमस दोनों में क्या अंतर है, समझिए इसको, ठीक है। अब Poisonous तो उसे कहेंगे विषैला, मतलब ऐसे हो सकता है नेचुरली होता है, जैसे कोई पेड़ पौधा हो गया, कोई जंतु हो गया, उसको आप खा लीजिए तो आपको गड़बड़ी उत्पन्न कर देगा, तुरंत कहेंगे अरे पॉइजन खा लिया ये मर जाएगा, समझ रहे हैं, मर जाएगा, उसके पूरे शरीर में क्या होता है पॉइजन, उसको खा लिया तो मर जाएगा। एक होता है जो कि जंतु तुरंत अपने शरीर से पदार्थ निकालकर आपको टंच करे और वो जहर आपके शरीर में इंजेक्ट कर दे, तो जो इंजेक्ट कर रहा है उसे कहते हैं वेनमस, समझ रहे हैं, वेनमस कहते हैं उसको, ऐसा समझिए। तो venomous snake has venomous apparatus, अगर वेनमस वो डाल रहा है आपके शरीर में तो किसके द्वारा, एक वेनमस अपरेटस होता है उसमें, समझ रहे हैं। और इस वेनमस अपरेटस में उसके क्या क्या उपस्थित होता है, एक जोड़ी वेनम ग्लैंड होती है और डक्ट्स होती हैं, फैंग्स होता है और फैंग एसोसिएटेड मसल होती हैं, समझ रहे हैं, फैंग एसोसिएटेड मसल होती हैं। अब देखिए एक बात और कि वेनम है क्या, वेनमस है क्या, इसको समझिए। बाय स्पेशल अपरेटस, एक ऐसा विशेष, विशेष उपकरण टू इंजेक्ट टॉक्सिन, जो क्या इंजेक्ट करता है, टॉक्सिन, समझ रहे हैं, विष को जो इंजेक्ट करता है एक विशेष अपरेटस, उसे कहते हैं वेनमस, समझ रहे हैं, क्या कहते हैं दोस्त, वेनमस कहते हैं। अब चलिए कुछ, जो जहरीले सांप हैं और कुछ जो है विषहीन हैं उसको देख लिया जाए, दोनों में अंतर क्या है, समझ रहे हैं, और उनको भी देख लिया जाए कौन जहरीला है कौन जहरीला नहीं है। तो ध्यान दीजिए दोस्त, इसमें देखिए करेक्टर है, Poisonous snake है, Non Poisonous, ठीक है। जो करेक्टर है इसका पहले हेड अगर देखें, हेड तो जो Poisonous होता है, विषैला सर्प है अगर विषैला, तो उसका जो हेड होता है ट्रायंगुलर होता है। कैसा होता है? ट्रायंगुलर होता है, इस तरीके से त्रिकोणीय होता है। और जो Non Poisonous होता है उसका जो हेड होता है वो राउंडेड होता है, गोलाकार अथवा अंडाकार कह लीजिए, इलिप्टिकल होता है। समझ रहे हैं कैसा? इलिप्टिकल, ठीक है। तो ये पहला सिर को देखकर पहचानेंगे। और टीथ को देखकर, अभी मैंने बताया जो विषैला होगा दो ठो ऐसे धांस देगा, समझ रहे हैं, मस्ती में एकदम, तो विषैला होगा। तो टीथ कहता है कैनालाइज्ड, नुकीले, समझ रहे हैं, कैनाइन नाम नहीं सुना, उसी तरीके से आप समझिए कैनालाइज्ड। अपर जा मैक्सिलरी, इसका जो ऊपर का जबड़ा होता है उसमें क्या होता है, मैक्सिलरी टीथ, समझ रहे हैं। आ, इसको ध्यान रखिए, यही क्वेश्चन बार बार आया है, समझ रहे हैं। मैक्सिलरी टीथ को नहीं भूलिएगा, Poisonous snake में होता है। और जो Non Poisonous होता है उसका जो टीथ होता है शार्ट होता है, छोटे छोटे होते हैं, सॉलिड होता है, और सभी एक समान प्रकार के होते हैं, ऑल आर सेम, ठीक है, सभी समान होते हैं। और इसके सिर का जो स्केल्स होता है, स्केल्स वो कैसा होता है, अगर Poisonous है तो छोटे छोटे स्केल होगा। ये बात बहुत ध्यान रखिएगा, यही क्वेश्चन बार बार पूछा है, समझ रहे हैं कि जो Poisonous snake होता है उसके सिर पर जो स्केल होता है वो कैसा होता है, तो स्केल स्मॉल होता है, और जो Non Poisonous होता है उसके सिर पर स्केल लार्ज होता है। अब बेली स्केल जो इसके देखिए नीचे भी शरीर में इस तरीके से, इसके पेटवा साइड में इस तरीके से, और उसके बगल में छोटे छोटे से, समझ रहे हैं, ये स्ट्रक्चर बना होगा, तो इसे कहेंगे बेली। क्या कहेंगे? बेली। तो जो बेली स्केल्स होता है वो कैसा होता है, ब्रॉड होता है Poisonous में, और Non Poisonous में स्मॉल होता है, समझ रहे हैं, बेली स्केल्स। और इसकी जो पूंछ होती है, जो Poisonous होता है उसकी पूंछ कंप्रेस्ड होती है, समझ रहे हैं, और कंप्रेस्ड होती है, थोड़ा सा इसे दबी हुई होती है, चपटी, समझ रहे हैं, चपटी। और जो Non Poisonous होता है उसकी जो पुछिया होती है वो गोल होती है, राउंडेड होती है। और जो करेक्टर, अब अगला देखिए, जो वेनम होता है Poisonous का वो टॉक्सिक होता है, और जो Non Poisonous है उसका नॉन टॉक्सिक। ये तो सिंपल सी बात है, समझ रहे हैं। और करेक्टर, अब हुड का देखिए, जो फन होता है, फन, समझ रहे हैं, मारेगा वो दांत भी दो ठो लंबा वाला, समझ रहे हैं। तो इसका जो करेक्टर है, Poisonous में जो हुड होता है प्रेजेंट होता है, Poisonous में हुड प्रेजेंट होता है, Non Poisonous में एब्सेंट होता है। और कलर देखिए, Poisonous का जो कलर होता है वो ब्राइट होता है, समझ रहे हैं, ब्राइट होता है, जबकि Non Poisonous में डुल होता है, मतलब समझ रहे हैं उतना बहुत ज़्यादा चटक चटक नहीं होता है, समझ रहे हैं। और Poisonous का जो, Poisonous में एक विशेषता है कि इसमें लॉरियल पिट होती है। क्या होती है? लॉरियल पिट होती है Poisonous में, ठीक है, और Non Poisonous में एब्सेंट होती है। Poisonous में Poisonous ग्लैंड होती है, बहुत सिंपल सा है, ये प्रेजेंट होती है Poisonous ग्लैंड, और जबकि Non Poisonous में Poisonous ग्लैंड एब्सेंट होती है, समझ रहे हैं। ये बात को आप ध्यान रखिएगा। इसके एग्जाम्पल को देख लिया जाए, कौन Poisonous है और कौन Non Poisonous है। तो जो Poisonous snake होता है, जैसे Poisonous snake में देखिए कौन कौन है, इसके एग्जाम्पल में जैसे कोबरा है, नाजा नाजा, और करैत है, सबसे भयानक सबसे खतरनाक है करैत, सबसे विषैला सर्प है पूरे विश्व का, समझ रहे हैं। करैत, करैत काट लेगा ना तो करवट नहीं ले पाएंगे, समझ रहे हैं। इसका एक, एक मिलीग्राम भी इसकी जो मात्रा होती है वो मार सकता है इंसान को, समझ रहे हैं। तो करैत को क्या कहेंगे? बैंगेरस सिरुलस, ठीक है, बेंगरस सिरुलस। और नॉन पॉइज, अच्छा Poisonous में और तीसरा कौन है? वाइपेरा, वाइपेरा रसेली, समझ रहे हैं। और पिट वाइपर हो गया, सी स्नैक हो गया और कोरल स्नैक हो गया, ठीक है। Cobra, krait, viper, pit viper, sea snake और कोरल स्नैक, ठीक है। और Non Poisonous snake में कौन है? जैसे टिफ्लोप्स है, ब्लाइंड स्नैक, समझ रहे हैं, अंध सर्प कहते हैं इसको, अंधावा, समझ रहे हैं। और यूरोपेल्टिस है, वीवी पैरस होता है, ये यूरोपेल्टिस है, इसको ध्यान रखिएगा, वीवी पैरस होता है, समझ रहे हैं। और ट्यास, इसको कहते हैं जेमिन्स, ठीक है, क्या कहेंगे? जेमिन्स धामन, अर्थात इसको कहते हैं घोड़ पछाड़, घोड़ा पछाड़। जैसे आपने सुना नहीं है कि कुछ सर्प ऐसे होते हैं कि जो दूध उध पी जाते हैं, गाय वाय को, जो उसके पैर को बांध करके दूध पी लेते हैं, समझ रहे हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है, ये घोड़ पछाड़ बहुत सांय सांय भागता है, बड़ा लंबा होता है, समझ रहे हैं एकदम। और अगला है कौन? ट्रोपिडोनोटस, ठीक है, ट्रोपिडोनोटस, ये पनियाहवा सांप है जो पनिया में भागता है। और लाइकोडॉन है, और डेंट्रोफिस है, और ड्रायोफिस है, और पाइथन है। पाइथन अजगर जो बहुत बड़ा होता है। एक बात और होती है अजगर की, अपना जो मुंह फैलाता है लगभग स्ट्रेचेबल जैसे होता है, समझ रहे हैं। अब पूरे बड़े से बड़ी ये मुँहवा है। अब जैसे आप देखते हैं कि ये क्या करता है, नील गाय और हिरन इन सबको निगल जाता है, जिनका जितना बड़ा शरीर नहीं होता उससे ज़्यादा ये अपना फैला करके स्ट्रेचेबल जैसे जैसे अंदर करेगा वैसे वैसे ये इसका शरीर फैलता चला जाता है, समझ रहे हैं। तो ये कंडीशन होती है। अजगर हो गया और इरिक्स हो गया सैंड बोआ, ठीक है, इरिक्स सैंड बोआ ईयू बहुत आया है, इरिक्स सैंड बोआ विकल्प में बहुत दे रखा है, Non Poisonous snake है। अब चलिए कुछ एक ट्रिक देख लिया जाए कि विषैले सर्प को हम कैसे याद रखेंगे। विषैले को छांट लिया तो जो विषैले नहीं है वो तो आ ही जाएगा, ठीक है। चलिए देख लेते हैं। देखिए ट्रिक क्या है दोस्त, विषैले सर्पों को याद रखने की ट्रिक क्या है। कोबरा की बीवी से रात में मिलोगे तो पिट जाओगे। भैया रात के कौन काम है कोबरा की बीवी से मिलने की, और ज़्यादा आपको शौक लगा है तो आप जाइए, समझ रहे हैं। तो फार्मूला है, कोबरा की बीबी से रात में मिलोगे तो पिट जाओगे, ये सूत्र आप याद रखिएगा, विषैले सर्पों का सूत्र है। कोबरा का मतलब कोबरा आप जान ही रहे हैं, कोबरा। की का मतलब है दो शब्द है, एक की से हो गया किंग कोबरा और हो गया एक करैत, ठीक है, किंग कोबरा और करैत, ठीक है। और वीवी का मतलब वाइपर, वीवी का मतलब वाइपर, से का मतलब है सी स्नैक और रैट का मतलब है रैटल स्नैक, समझ रहे हैं, रैटल स्नैक। और मिलोगे तो ये नहीं होगा, साइलेंट है। पिट का मतलब क्या है? पिट वाइपर, ठीक है, पिट वाइपर। तो कितने हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात सर्प हैं जो विषैले हैं, इनको आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। आपको यह लेक्चर कैसा लगा दोस्त, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए आज के हमारी क्लास में बस यहीं तक, ओके, thank you.